वाहिगर जी का खाल साव वाहिगर जी की फतिम है तोड़ी हो स्टेनिम कोर्थ मैं टीवी एटीव फोर्दे सारे दर्शकांदा हार्दिक स्वाक्त कर दिया प्रोग्राम सच्चो साच विच पंत दी मान सक्षियत डाव्टर अमर जी सिंगी मेरे नार बैठे वेने आउनान मे के प्रोग्राम शुरू कर दे हैं तेन जून दो हजार तेरा इकी जेट नानुक्षाई सम्मत पांसो पंस तालिदा देन है आज तू ठीक नतिस साल पहला तेन जून उन से उच्रासीनू पार्टी फोर्ज ने शिरी अकाल तक साहिब अते सैंती होर्द अत्यासिक गुर्द रहे देन जून उनिसो च्रासीनू पंजमे पाथशा साहिब श्री गुरू अरजन साहिब जी दा शहीदी पूरुप सी एसले संगतां बोथ वड़ी गिंती वेच गुर्दवारे मेच मर्यूद सान असी आपने प्रोग्राम सच्चो सच ते टीवी 84 न्यूज प्रोग्राम फेस्बुक मैसेज़ वेब मैसेज़ आदे सेक्शन विच्चू जेस पहली एमेल नो पिक किता है और जून 84 दे कलू करे दे शीदान दी दास्तान है अते से कौम दे वर्तमान अते पविक दे निशानें दी सफल निशान दी ही वी करती है एमेल हॉलान तों रियाज कुम मंजी दी है एलिक दिहान सतकार जाव डॉक्टर साहब प्यारे पाई साहब डॉक्टर आमर जी सेंग जी सत्सरियाकाल अपनी एमेल शुरू करन तो पहला मैं फत्यक जान दा हाँ वाहिगर जी का खालसा वाहिगर जी की फत्ये मेरे लिए ब बड़े फकर दी गल है के मैंनू अपने विचारते पावनावा तोडिनाल अते समुची कौम से कौम नाल खालस्तान दे वासी पैन प्रावनाल सांजय करन दा मोका मिल रहा है ना मैं लिखारी हां अते ना ही कदी लिखारी सी मैं तो नू एवी दसना चांदा हां के मेरे वलों बाई मैयनू लिखी गई एमेल आपने विद्यारती जीवन काल तो बाद लिखी गई पैली लिखत सी जड़ों तुसी इस एमेल दा जवाब दिता तांतो ओडे वलों विखाएगे प्यार अते सने ने ना सिर्फ मैंनू पावना गडूद कर दिता पर आज मैं पूरे दरड विश्वाश नालतो ओडे हातनू कोट के फड़दा होया तो नू अते तो ओडे कौम नो यकीन पहला था अज तिन जून दा देने विकी जेट और मंदिया नजरा सामने उनती साल पहला हिंदोस्तान दी हकूमत ने शरी अकालतखत साहिब ते सेंती हो रहे ते हास से गुड़दा रहे हैं ते टैंकां तो पानड हमला करके जो करलो करा रहा वरता है जी उस दी सिर्फ या ये उनती साल भी एक फिलम वांग उस एक चितर तो बाद दूसरा चितर तो अडियां मंदी आखां सामने हो दे तुसी पिछे मुड़के देख देओं किना नुकसान किने बे गुना दा मारया जाना किने अनकी यो दे जेड़े उस अकाल तखत ते पैंदे गोड़या नो ज जेना ने महसूस कीता कि उना दे अपने वजूत ते डिगे ने हर मंदर साब दिया पर कर्मा चाय टैंक उना नो लगा कि उना दे अपने उते चड़े ने और मारे गए बेगवना बच्चे बच्चियां बज़रग ओ साब इमें लगए जबे अपने परवार दे जी मारे ग जे उना ने अपनिया जवानियां करुबान कीती हैं उस सारे ही साड़ी आखा सामने ने बेशक इस हफ़ते च जेसती शुरुआत पिछले दो तरी जून तो ही हुई है दुनिया पार्दे विच शहीदी दिवान हो रहे ने प्रोटेस्ट हो रहे ने सेमिनार हो रहे ने और भी कही तरीक्या नार केंडल लाइट विजल जनार इस देनों याद किता जाएगा जे मेरे लए वी एक चंगी गाल सी कमें एक काल दा देन कैलिफोर्निया दे यूबा सिटी शैर दे विच गुजा रहे है उना वीरा पैना दे नार जेड़े बहुत सारे बेशक सानू समय तो जान देने मेरे लेकर इस प्रोग्राम सचो साच रहीं जिसनों रीडियो रहीं सुन देने उना ने इस प्रोग्राम नों लिके जिस प्यार और जिस जजबे देनार इस दिननों सेलिबरेट किता जह सानू नों ने प्यार देता है वो अपने आप दे विच एक याद मज़ों रहे गहär और ये सारा ही हफता हर थांते कुछ ना कुछ जिते जिते भी कुछ सिख बैठा है उसने कुछ उलिके असी आणवाड़े दिना चवी ये सबंदी वेरवे नाड़ गाल करांगे आज दे प्रोग्राम चवी गाल बात करांगे और टीवी 84 न्यूज दे लईवी ये सारा हफता है बड़े डिस्टिंग्विश्ट बड़े ओवीर जना ने किसे ना किसे तरीक के नाड़े सारे दे नाड़ों जुड़े रहने उना नाड़ गाल बात होएगी जो मैं मैंनों दस्या गया है कि आज डियस गिल जड़े के चेर परसन ने इंटरनेशनल हुमर राइटस औरगनाइज़ेशन उना दे नाड़ गाल बात है उना तो इलावा सर जस्पाल सिंग हे रहा है जड़े के रुजाना स्पोक्समें रुजाना पैरेदार दे एडिटर ने उना दे नाड़ भी गाल बात है और आणवाड़े दिनाच कल जत्तदार जुगिदर सिंग विदानती एड़े कालतंग साब दे जत्तदार रहने और उना ने उस दौर दे विच ओ गरंती सान ओ खुद भी ग्रिफतार हुए और एक आई विटनेस भी ने ते उना ने कि में इस सारे नो देखिया है महसूस कीता है उना दे नाड़ एक्सक्लूस से वद्दे केंटे दी गाल बात होएगी इसे तरह होर भी इना दे विच हिस्टॉरियन और दूसरीय शक्सियता ने टीवी 84 न्यूस जड़ी है उना नाड़ गाल बात होएगी पहला आज दे प्रो हलांके आईता काफी दिना दी है पर इस नो पढ़ दे है मैं नो लगया कि असी ता अपना दुख अपना दर्द सिख दे ना ते हर एक नहीं महसूस कीता है ओ दोरा रहा है दोहरांदा है दोहरांदा रहे गाए लेकन एक मुसलमान वीर वल्लों जड़ा साड़ी कौम चो न लेकन उना ने एक इनसान देना थे एक जंगे मुसलमान देना थे एक पंजाबी प्राहोन देना थे जिवें उना ने उस दर्द नो महसूस कीता है और अज भी 29 साल बादो महसूस कर देने उना दी इस लिखत नो पढ़न तो बाद मैंनो लगया कि भी इस प्रोग्राम नो उना दी लिखत राएं ही जड़ा उशर्द आंजली दे आंगे अपने विच्ड़े उना वीरा पैनानो शहीदानो उना माता पितानो जड़े अजवी अपने उना बच्चे बच्चियां दी कोई इंतजार चाहे कोई उडीक चाहे किसे नो यकीन ही नहीं है और उना ने ति जनो ओ बच्चे चले जाँ देने तो उना दे नूर चला जाँ दे उना असली पावर कट है जो एक बड़ी जदबाती उना दी लिखते है बेशक थोड़ा जा समय नो मुक्ह रखते हैं थोड़ा जा सी एडिट कीते है इसनो जबे उना ने पावर कट वाड़ा खुश वेरवे नाड एक्स्प्लेइन किता है सी पर असी समय दे हैं कि एक गैर सिक पर इनसानी जजबे नाड परे हुए मुसल्मान पर आवनों आई एमेल जड़ी है और उन्हा वनों देती गई शर्दा अंजली इस तो वदिया शायद असी भी नहीं सी दे सकते तो असी एस नो उसे जजबे देनाड देखे है और असी पहल देती है और उसी कांटीनू करो लेखत नो जी डावटर साब इस तो बाद कुमंट साहब ने रोशनी अते हनेरे दी बड़ी फिलास्पी परीविया ख्या किती है पर बहुँ जादा विस्तार तो बचन लेई असी एसी से नो एड़ेट करन दी माफी चांदे हां कुमंट साहब लिख दे हां रोशना लोग बिमारियां जां हास्यां विच मर दे हां पर हर मोद दे पिच्छे कोई ठोस कारन होंदा है होन असी जून चरासिदे का लूकारेदी विचार कर दे हां एस दिन बोट वड़ी गिंती वेच संगता शिरी हर मंदर साहब वेच गुरु अर्जन साहब दी शहादत नो याद करन लेई आया हुए असान हर मंदर साहब सिर्फ सिखा लेई ही एक अत्पवित्र स्थान नहीं बालके एह हर प्राणी मातर लेई मुकदस था है इस दा ना ही हर मंदर रब है इत्थे मैं रुखना चांदा है एक आल साड़े मांच कदे नहीं आई मिल वाकन जड़ झाल बालके इ Mensch की यदी के इमेंविगनं लखी है तो उनन ने हर मंदर जमें हर मंदर साहभ अंग्रेजी स्पेल कर दे हां आर सो ही हर मंदर बन दे थे थे साहब रब दे ले जो उन्हें किया जोदा नाई है कि हर मन अंदर रब के जिस दा और ए बड़ा खुबसूरत जड़ा उन्हें इस दा अर्थकड़े और एवी एक खुबसूरत गाल दा मैं समीदें सिखर है कि गुरु अरजन साहिब ने इस हर मंदर साहिब दा नी पत्थर साही मिया मीरतों कि दी सांज देगाल नही ची похибी इससबूत से करब तो मंतर ने अंदर हर लंके जिस पंजाबी चीसटा अर्थ कर दें जिस से मंदर परातन पंजाबी चैशित कर लें स्तमाल ही में जích ज्भकुर गुर्बाने हैं जुन मंदर को थाम थमन त्यों गुरु का शबद मने अस्थमन के जवें पिलर जा थाम जड़े ओ कारनू जड़े ओ पूरी स्थिर रखदे इवें गुरु दा शबद माननू बन के रखदे सो असी इसनों हरी दा कार रब दा कार इस पावना दे विच्छी इसनों दा मीनिंग कर दें पर इनान एक बड़ा नमा अर्थ दते है के हर मन अंदर रब और मैं समय दें भी एक बड़ी खुबसूरत व्याक्य है हर मन दर ना दी जिस दा सफस्ट अर्थ है रब हार दिल विच वस्दा है हाँ जी तेन जून चरासी नू ए हर मन दूर दरडियों आईया से एक संगता नाल पूरी तरह जलवागर सी इस मौके पार्थी फोज ने जलवागर जलवागर सी के जलवा जला पूरी एक जल्ला पूरी फोज ने जिनादी पारी गिंती सी यह अधानिक अते आरा अते टैंक तोपा नाल शरीहर मंदर साइब अते सैंती होर अते आसे गुर्दवारें ते तावा बोल दिता संत जर्नेल सिंग पिंडरावाले जर्नल सुबेग सिंग अते होर उना दे साथियां ने एननी पारी फोज नाल बहतर कंटियां तक मुकाबला किता अते अखीर अखीले सा अते अखीली गोली तक जूँज दियां शिहिद होगे पार्ती फोज ने चार हजारतु जादा सिदारन सिखानू को को के मारया चिरिहर मंदल साहिब कंप्लेक्स विच पारी तुबाही मचाई गई सारी सेहकों अंदरो दे पांबड माच उठे एक पवितर देन दे मुके देश दी फोज वलों आपने ही शैरियां दा कतल इस सब दे जकीन करना ओखा लगदा है हाई ड़्ट साहाँ बड़ा मैं समिदें भी जड़ा हिस्टोरीकली करेक्ट है उनने डिस्क्राइब कीते हैं सेंती ते हास गुर्दवार यांदी गालवी है टेंका तोपा दी गालवी है शेहिदियां दी गिनती बेशाक उनने चार हजार दती है इस बारे जरूर जड़े सिक्ख हलके ने जांदरूनी हलके ने जांउस पीरियट जड़ा बहुत सारा वेरवा सामने आया है ए गिनती इस तो दुगनी हो सकती है हलांके सरकार ने ता फ्यू हंड़र तें सो चार सो दे वीची गाल मुकाद थी पर जड़े ओस पीरियट दे सरोत ने क्योंके आम देना चवी हर्मंदर साब दे विच हजारां दी गनती सिक्ख संगता होंदी है ते जवे ओस तिन शहीदी परप सी ग्रूर अरजन साइब दा है और बड़ी वड़ी गनती दे विच सिक्ख संगता आईया होंदी है पर बाकी सारा वेरवा जवे उनने डिसक्राइब कीते है एक्जेक्टली इस तरीक के देना लिवाप परे